Hey guys welcome back to my channel beauty doll. मैं हूँ डॉली। तो गाइस कैसे हो आप लोग? आई होप सो कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस। तो गाइस सुबह का वक्त है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे हस्बैंड आज सुबह से ही ये पेड़ पौधे लेके बैठ गए थे और लगाने के लिए गमलों में, और ये कल लेके आए थे ख़रीद के, क्योंकि भाई मार्केट में ही मिलते हैं और जो जो आपको पसंद हो वो आप लेके आ सकते हो। इससे पहले भी हम लोग काफ़ी पेड़ पौधे लेके आए थे और हमने ऊपर के सेक्शन में रख दिए हैं, मतलब अभी छत पर ही रखे हुए हैं क्योंकि बहुत सुंदर लग रहे हैं वहाँ पर। और वैसे भी अभी सर्दी का वक्त है तो थोड़ी बहुत धूप पेड़ पौधों में अगर लग जाए तो बहुत अच्छी बात होती है। इस चक्कर में फिर ऊपर ही अभी रख दिए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे हस्बैंड और ले आए थे, तो फिर हम लोगों ने सोचा कि चलो आज फाइनली इनको भी अच्छे से लगा के रख देते हैं। तो मैं भी उनकी थोड़ी बहुत हेल्प कराने लग गई थी। वैसे तो वही ये सारे काम मतलब अच्छे से कर लेते हैं। और यहाँ पर वो मेरे से बोलने लग गए थे कि तुम बस देखती रहा करो, काम मत करवाया करो। <laughs> तो मैं यहाँ पर बैठ गई थी और मैं होल करने लग गई थी। भाई मेरे से जो हो सकता था वो मैं कर रही थी और उनसे जो हो रहा था वो कर रहे थे। एक्चुअल में क्या है कि ये जो मिट्टी की बोरी थी ना, इसमें कीड़े वीड़े निकल रहे थे, मतलब छोटे छोटे। मेरे हस्बैंड खाद और मिट्टी की ये बोरी खरीद के लेके आए थे, तो इसमें छोटे छोटे कीड़े निकल रहे थे। तो मैंने कहा भाई मैं नहीं छूऊँगी। तो यहाँ पर फिर वही देख देख के लगा रहे थे पेड़ पौधे। <laughs> मुझे देखने में अच्छे लगते हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन ये जो काम है ना मेरे से बनते नहीं हैं अच्छे से, इसलिए फिर वही करने लग गए थे। और जो सच है भाई मैं वही बताऊंगी आप लोगों को, मैं क्यों बोलूँ कि हाँ मैं ये कर सकती हूँ। जब वो कर रहे हैं तो फिर वही कर रहे हैं, आप देख ही रहे होंगे सामने से। तो यहाँ पर अभी मैंने आपको एक प्याज दिखाई थी और ये गमले जो हैं वो खाली थे, तो मेरे हस्बैंड ये बोलने लग गए कि इसमें ये जो प्याज है, मतलब उन्हीं ने वो प्याज अलग करके रख दी थी साइड में कि हम लोग एक गमले में लगा देंगे इसको और ये पूरे में फैल जाएगी। तो फिर वो मेरे से यही बोलने लग गए कि वो प्याज मैंने अलग करके रखी है, वही ले आओ, उसको गमले में लगा देते हैं। तो इसलिए फिर उनके कहने पर एक गमले में वही प्याज लग गई थी। और दूसरे गमले में आप जो बड़ा सा पौधा देख रहे हैं वो सौ पीस का है और वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली आया था। और मतलब मुझे पता नहीं है वो किस चीज़ का है, लेकिन देखने में बहुत खूबसूरत लग रहा था, इसलिए फिर हम लोगों ने ख़रीद लिया था। और जब ये बड़ा हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा सुंदर लगने वाला है। और उसके बाद आप देख सकते हैं एक छोटे से गमले में वही कड़ी पत्ता लग रहा था। इस बार तो मेरे हस्बैंड सौ पीस के साथ साथ ज़रूरत की चीज़ें भी लगाना पसंद कर रहे थे। और उन्होंने बोला कि जब पेड़ पौधों की देखभाल करनी ही है तो क्यों ना एक दो चीज़ें ऐसी लगाई जाएँ जिससे कि भाई जो हमें कुछ दें, मतलब ज़रूरत के हिसाब से। जैसे कि कड़ी पत्ता एक ऐसी चीज़ है जिसकी ज़रूरत जो है वो हमेशा ही पड़ती है और भाई कड़ी तो मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद है तो इसलिए उन्होंने अपनी ज़रूरत के हिसाब से ये कड़ी पत्ता का जो पेड़ है वो लगा लिया है और एक में लग गई है प्याज और फाइनली हम, मैं आपको बता दूँ कि हम लोग टमाटर का पेड़ भी लगाएँगे और मिर्च का पेड़ भी लगाएँगे और जब उसमें वो मिर्च और टमाटर आएँगे तो आपको ज़रूर दिखाएँगे। अभी नहीं लगाया लेकिन हम लोग लगाएँगे ज़रूर। तो सा, सारे जो पेड़ पौधे हैं वो लग गए थे और अभी मैंने यहीं रख दिए हैं और क्योंकि अभी डिसाइड नहीं किया है कि कौन सा कहाँ रखना है, इसलिए अभी मैंने फ़िलहाल में इधर ही रख दिए थे। और इसमें आप देख सकते हैं दो चार दिन पहले ही मैंने लगाया है ये बेल और इसमें फूल भी निकलने लग गए थे तो बड़ी खुशी हो रही थी, बहुत अच्छा लग रहा था कि इसमें फूल निकल आया है। और वैसे तो जो हमने रोज़ेज़ लगाए थे उनमें भी फूल निकलने लग गए हैं तो बहुत अच्छा लगता है भाई ये सारी चीज़ें देख के। और फिर उसके बाद मैं आ गई थी किचन में, क्योंकि नाश्ता नहीं किया था और सुबह से मेरी मम्मी जो सास आई हुई हैं तो उनको मेरी दीदी ने बुला लिया था। मतलब कुछ काम था तो इसलिए वो सुबह से नाश्ता करके चली गई थी और मैं यहाँ पर नहाने के बाद नाश्ता बनाने लग गई थी और एक साइड मैंने यहाँ पर चाय चढ़ा दी थी। तो नाश्ते में आज बन रहा था मंगौड़ी मतलब मूंग की दाल की मंगौड़ी बन रही थी और बहुत ज़्यादा मुझे अच्छी लगती हैं वैसे तो, और वैसे भी अभी दिवाली बिल्कुल दो दिन के बाद ही है। तो सबसे पहले आएगा धनतेरस, फिर छोटी दिवाली और फिर बड़ी दिवाली। तो सारे कामों से तो वैसे तो मैं निपट चुकी हूँ, बस थोड़ा बहुत जो भी कुछ है सजाने संवारने का वही सब चलता रहता है अभी हाल फ़िलहाल में घर में। और देखते हैं कि धनतेरस पे क्या ख़रीदना है। और वैसे तो हम लोग हर साल कुछ ना कुछ ख़रीदते हैं धनतेरस पे, और कुछ भी सोने चांदी का आइटम ख़रीदें या ना ख़रीदें, लेकिन बर्तन तो भाई ज़रूर ही ख़रीदते हैं। और देखते हैं इस बार धनतेरस को हम लोग क्या ख़रीदेंगे और जो भी ख़रीदेंगे वो आपके साथ शेयर तो मैं कर ही दूँगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गर्मा गर्म भजिए के साथ साथ मतलब मंगौड़ी के साथ साथ यहाँ पर चाय भी पक रही थी। और मेरे हस्बैंड को ड्यूटी भी जाना था तो इसलिए वो तो रेडी हो गए थे। और मेरे जो छोटे बेटे को भी उन्होंने नहला धुला लिया था साथ में ही, और मैं इधर पे नाश्ते की तैयारी करने लग गई। तो लगभग नाश्ता जो है मेरा रेडी हो चुका था। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर चटनी बनाई हुई है और चटनी थोड़ी थोड़ी सी मैंने दरदरी टाइप की पीसी है क्योंकि मुझे इस टाइप की अच्छी लगती है तो मैंने इसी टाइप की बना ली है। और यहाँ पर जैसे ही गर्मा गर्म मंगौड़ी सिकी तो मैं सोचा कि चलो सबसे पहले उन्हीं लोगों को दे देती हूँ। लेकिन जैसे ही मैंने अपने हस्बैंड से बोला नाश्ता कर लो तो उन्होंने बोला कि साथ में ही कर लेंगे, तुम पहले बना लो। तो इसलिए फिर यहाँ पर फिर मैं सारे ही बनाने लग गई थी। और यशवी को भी मैंने सुबह से मंगौड़ी ही बना के रख दी थी और मतलब बिना मिर्च की टिफ़िन में। तो सुबह से बहुत जल्दी उठ के इसकी तैयारी कर ली थी और वैसे भी तो अभी मेरी मम्मी सास हैं मतलब सास हैं तो मैं इसलिए मम्मी सास और मम्मी बोलती हूँ क्योंकि आपको पता ही है कि मेरी जो खुद की मम्मी है वो पास में ही रहती हैं। तो कोई कन्फ्यूज़न ना हो आप लोगों को, इसलिए मैं बार बार बोल देती हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चाय भी रेडी हो गई थी और सब कुछ रेडी हो गया था, बस अब नाश्ता मैं लगाने लग गई थी और मेरे हस्बैंड वेट कर रहे थे क्योंकि वो उन्हें दस बजे समथिंग जाना था और मैं थोड़ा सा लेट ही हो गई थी। वो भी लेट हो गए थे क्योंकि पेड़ पौधों में लग गए थे सुबह से। और वैसे भी दिवाली नज़दीक है ना तो छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज़ों का सभी लोग ख्याल रखते हैं तो हम लोग भी रख रहे हैं। और यहाँ पर मेरे हस्बैंड ये जो दवाई दिखा रहे थे वो मेरे लिए ही दिखा रहे थे क्योंकि मेरे थोड़ा सा मुँह में छाला हो गया था तो वो मेरे से बार बार कह रहे थे कि तुम इस दवाई का यूज़ करो। और मुझे दवाई वगैरह लगाने में बहुत ज़्यादा आलस आता है। मतलब आलस का मतलब मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है दवाई खाना और लगाना। तो इसलिए मैं उनसे बोल रही थी कि मैं अभी नहीं लगाऊँगी और वो मुझे बार बार बोल रहे थे तो मेरा मुँह बन गया था। मैंने कहा, ठीक है, जब मैं आराम करूँगी तो लगा लूँगी। तो इसलिए फिर उन्होंने वहीं रख दी कि तुम्हें याद बनी रहे मतलब मुझे याद बनी रहे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फिर हम दोनों बैठ के आराम से नाश्ता करने लग गए थे और छोटा वाला भी नाश्ता करने लग गया था, उसने नहा लिया था। उसको मैंने मतलब कपड़े वगैरह तो पहना दिए थे, लेकिन उसके बाल गीले थे तो मैंने इसलिए उसके बाल बांधे नहीं थे। और जब तक बाल नहीं बांधो तो ऐसा लगता है कि हमारे बीच में एक छोटी सी प्यारी सी गुड़िया बैठी हुई है और मेरे आसपास वाले सब लोग इसको लड़की ही समझते हैं। सब लोग बोलते हैं कि तुम्हारी लड़की <laughs> कैसी है, तुम्हारी लड़की कैसी है। मुझे ये लगता है मतलब इसको बाहर निकालने में भी मुझे थोड़ा सा लगता है कि सब लोग इसको इस तरीके से देखते हैं कि लड़की है एक छोटी सी। तो मैं ज़्यादातर इसको मतलब बाल बाँध के ही रखती हूँ, बस घर में जब तक उसके सूखते नहीं हैं तभी तक उसके खुले रहते हैं। तो यहाँ पर फिर मेरे हस्बैंड चले गए थे ड्यूटी और मेरा बच्चा जो है वो आराम से बैठ के चॉकलेट वगैरह खा रहा था। पहले ही मेरे हस्बैंड उसको चॉकलेट दिला लाए, उसके बाद वो ड्यूटी गए थे। क्योंकि वो जब भी बाहर जाते हैं ना तो वो बहुत रोता है तो इसलिए पहले ही उसको घुमा लाए थे, चॉकलेट दिला लाए थे, फिर उसके बाद वो ड्यूटी चले गए आराम से। और फिर यहाँ पे मैं खाना पीना की तैयारी करने लग गई थी, खाना बनाने लग गई थी और बच्चा मेरा आराम से अकेले खेल रहा था। मैं उसको देखती भी जाती हूँ और अपने घर के काम करती भी जाती हूँ, क्योंकि भाई उसको देखना भी ज़रूरी है और काम करना भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर उसी के पीछे लगी रहूँगी तो फिर काम रह जाएँगे। इस चक्कर में वही मैं दोनों काम साथ साथ कर लेती हूँ और आज कुछ ऐसा हो गया कि मैंने सोचा नहीं था। जैसे ही मैं यहाँ पर सब्ज़ी वगैरह बना रही थी और मेरा बच्चा खेल रहा था और मम्मी जो है मेरी अभी आई नहीं थी दीदी के यहाँ से, मैं उन्हीं का वेट कर रही थी कि वो आ जाएँगी तो मेरे बच्चे को देख लेंगी। तो इससे क्या होता है, मैं अपने फिर काम जो है वो फटाफट करती जाती हूँ, नहीं तो ऐसे में उसको छोड़ छोड़ के देखना पड़ता है। तो यहाँ पर फिर जैसी सब्ज़ी छौंक दी थी मैंने और एक साइड आप देख सकते हैं दूध उबल ही रहा था और यहाँ पर मैंने आटा वगैरह भी लगा लिया था, बस रोटियाँ सेकने को रह गई थी। तो मैं सोचा कि चलो लगे हाथ तो रोटियाँ भी सेक लेते हैं, सब्ज़ी अभी पकी नहीं है तो इसलिए फिर मैं यहाँ पर रोटियाँ सेकने लग गई थी और बच्चा मेरा आसपास ही खेल रहा था। मैं बार बार मुड़ मुड़ के देखती जाती हूँ <laughs> कि बच्चा क्या कर रहा है और कमरों के मैं हमेशा गेट बंद कर देती हूँ कि वो कमरों में जाके शैतानी ना करे, क्योंकि वो शैतान तो है ही, सामान फैलाता है इधर उधर। फिर भी उसको देखते ही देखते आज उसने बहुत ज़्यादा अपने आप को नुकसान पहुँचा लिया था और इधर मैं खाना बना ही रही थी, उधर मुझे रोने की जैसी आवाज़ आई तो मैं सब सामान छोड़ छाड़ के उसके पास गई। तो उसके मुँह में मतलब वो गिर गया था गाड़ी से तो उसके मुँह में बहुत ज़्यादा ब्लड निकल आया था क्योंकि दांत जो है उसके होंठ में लग गए थे तो बहुत ज़्यादा खून ही खून निकल आया था और बहुत रो रहा था, बहुत ज़्यादा रो रहा था। तो फिर यहाँ पर मैं उसको लेके थोड़ी देर के लिए बैठ गई थी, चुप कराती रही, उससे बातें करती रही और बहुत ज़्यादा जब उसको ब्लड निकला तो बहुत मुझे दुख हुआ इस चीज़ का कि देखते ही देखते बच्चों को कब कहाँ कैसे लग जाती है, कुछ कह ही नहीं सकते हैं। और ये थोड़ा सा शैतान तो ज़रूर है, लेकिन बच्चा है तो वो तो जानता नहीं है कि उसको किस चीज़ में फ़ायदा है, किस चीज़ में नुकसान है। कभी कभी मुझे अपने आप पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगती है कि मैं <laughs> मतलब अपने एक बच्चे को नहीं देख पाती हूँ। जब भी उसको लग जाती है तब मेरे दिमाग में सिर्फ यही आता है, क्योंकि बड़ा वाला तो स्कूल चला जाता है, बस देखने के लिए यही बचता है, लेकिन देखते देखते भी इसको लग जाती है। तो गाइस बहुत रोया था ये और रोते ही रोते मैंने इसको दूध की बोतल दे दी थी पीने के लिए और आराम से पहले तो मैंने इसको गोदी में लिटाए रखा, फिर मुझे लगा ऐसा कि इसको शायद नींद सी आ रही है तो मैंने इसको लिटाल दिया तो ये आराम से सो गया था और आप देख सकते हैं खुद ही सो गया था, बहुत रोया था तो इसलिए वो जल्दी सो गया, वरना तो ये एक बजे से पहले दोपहर में सोता ही नहीं है, चाहे कितनी भी मतलब इस कोशिश कर लो, लेकिन बच्चों को जब लग जाती है तो खुद ही वो पता नहीं कैसे नशे में आ जाते हैं। तो उसको बहुत लग गई थी और बहुत ज़्यादा दुख हो रहा था मुझे इस चीज़ का, लेकिन क्या कर सकते हैं, जब वो सो गया था उसके बाद मैं फिर लग गई थी कामों में। जल्दी से फटाफट से खाना बनाया, थोड़ा बहुत ही रह गया था तो फिर खाना बनाया और फिर उसके बाद यहाँ पर मैं साफ़ सफाई करने लग गई थी और टोटली मेरी हो ही गई थी साफ़ सफाई। आप देख सकते हैं कि किचन जो है बिल्कुल क्लीन हो गई थी और बर्तन में तो गैस देखिए बहुत ज़्यादा समय लगता ही है, तो यहाँ पर मैंने गैस बर्तन भी साफ़ कर लिए थे ऑफ कैमरा और उसके बाद मैं फिर झाड़ू वगैरह लगाने लग गई थी। और अभी यस भी आया नहीं था और ना मेरी सास आई थी और बच्चा छोटा वाला सो ही गया था और मेरे हस्बैंड को दो बजे नाश सॉरी खाना खाने आना ही था, तो सोचा सब लोग साथ में ही खाना खा लेंगे, जब सब लोग आ जाएंगे, मम्मी आ जाएंगी और यस भी आ जाएगा और मेरे हस्बैंड आ जाएंगे तो हम सब लोग साथ में ही खा लेंगे।
तो गाइस घर के सारे काम सुबह के मेरे ख़त्म हो ही चुके हैं और छोटा वाला मेरा बेचारा रोते रोते सो ही गया था क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा लग गई थी और उसको लग जाती है ना तो मेरा बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब हो जाता है और वो वैसे भी मतलब इतना शैतान है उसको क्या बताऊँ मैं देखते देखते कभी कभी वो ऐसे ही अपने आप को गिरा लेता है, मार लेता है, पता ही नहीं चलता उसको कब लग गई। तो गाइस मैं अब अपने ब्लॉग का यहीं पर एंड करूँगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।